ये देखिए गाइस, आज आलू और गोभी की इतनी टेस्टी, इतनी यम्मी हम बना रहे हैं सब्जी, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी है। halwai style बिल्कुल बनेगी हमारी aloo gobhi ki sabji, जो कि खाने में बहुत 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 टेस्टी होगी। ये देखिए गाइस, ये हमारे आलू तीन से चार आलू हैं और ये हमारे गोभी जो कि सौ ग्राम, हंड्रेड ग्राम है। ये तीन से चार प्याज हमने काट लिए हैं। ये पाँच से छः कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा। ये देखिए गाइस, हमने अपनी कढ़ाई रख दी है जिसमें चार से पाँच स्पून मस्टर्ड ऑयल डाला है। मस्टर्ड ऑयल में गाइस उसको गर्म करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर गर्म नहीं करेंगे हम तो उसकी स्मेल जो होती है वो अच्छी नहीं आती है। इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे तो उसकी स्मेल बहुत अच्छे से आएगी। ये देखिए गाइस, हमने लहसुन की कलियाँ अपनी ऑयल में डाल दी हैं और इसको ब्राउन, हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। देखिए गाइस, हमारा लहसुन है भुन चुका है। अब इसमें हम डालेंगे प्याज, जो कि हमने मोटा मोटा काट करके रखा हुआ है, रफली जो काटा हुआ है। एक इंच अदरक का टुकड़ा जो कि हमने इसमें ऐड कर दिया है। और हम डालेंगे गाइस इसमें एक करी पत्ता, सॉरी एक जो डालेंगे वो डालेंगे अपना तेज पत्ता, उसको भी इसी मसाले में हम भून लेंगे। अब ये हमारा प्याज भून चुका है, जिसको हम अब निकाल लेंगे। इसको अब ठंडा होने के लिए हम रख देंगे। ठंडा करने के बाद इसको हम ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। अब गाइस इसमें हम गोभी ऐड करेंगे। इस गोभी को हम ब्राउन, हल्का हल्का ब्राउन करने तक इसको फ्राई करेंगे। गाइस इस समय जो गोभी आती है इसमें कीड़े वगैरह नहीं होते हैं। अगर आपकी गोभी में कीड़े वगैरह या गंदी गोभी लगे आपको तो थोड़ा सा पानी बॉयल कर कर उसमें दो चुटकी नमक डाल, आधी स्पून नमक डाल करके गोभी को पाँच मिनट के लिए उस पानी में ऐड कर दें। डालने के पाँच मिनट बाद उसको निकाल कर फिर से धुल लें। धुलने के बाद फिर यूज़ कर लें। देखिए गाइस, हमारा गोभी जो है वो पक चुका है, अच्छे से ब्राउन हो चुका है हल्का हल्का सा, तो इसको हमने निकाल लिया है। अब हमने डाला हुआ है उसी ऑयल में हमने डाल दिया है चॉप किया हुआ आलू।
गाइस इस आलू को हम ढक कर फ्राई करेंगे जिससे कि ये थोड़ा सा आलू हमारा सॉफ्ट भी हो जाए, क्योंकि गोभी जो होती है वो जल्दी पकती है। ये देखिए गाइस हमारा मसाला जो है वो ठंडा हो चुका है, इसको भी ग्राइंड करेंगे। और ये देखिए बीच बीच में हम आलूओं को ऐसे चलाते रहेंगे जिससे कि आलू हमारे जलें भी नहीं और अच्छे से हो जाए। देखिए गाइस हमने प्याज और टमाटर, प्याज पीस लिया था, वो भून के रखा था मसाला, उसी में हमने टमाटर, दो टमाटर कट करके रख लिए हैं जिनको हम ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए गाइस हमने चक, चाकू को आलू में इंसर्ट किया और देख लिया कि हमारे आलू 80% कुक हो गए हैं या नहीं। तो हमारे आलू 80% कुक हो चुके हैं और इनके ऊपर ब्राउन सी परत भी आ चुकी है। तो इनको, इन आलूओं को हम बाहर निकाल कर अलग प्लेट में रख लेंगे। अब गाइस उसमें दो से तीन स्पून ऑयल डालकर उसे भी होने देंगे। ये देखिए गाइस अब इसमें हम हाफ टेबल स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे। और अब जो अपना हमने मसाले का पेस्ट बना के रखा था उसका कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा था। और अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन पिंच हींग। और अब जो हमने मसाला जो पेस्ट बनाकर रखा हुआ है प्याज और टमाटर का, उसको भी इसमें ऐड कर देंगे। अब इसमें गाइस हम सूखे मसाले डालेंगे। ये हमने डाला एक धनिया पाउडर, एक स्पून, एक स्पून हल्दी पाउडर और ये डाला हमने हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर। गाइस आप अपने हिसाब से जो भी मिर्च जितना भी मतलब तीखा खाते हो उस हिसाब से आप मिर्च यूज़ कर सकते हैं। और इसको चलाते हुए भून लेंगे। एक बात और गाइस, क्योंकि हमने इस मसाले को प्याज और लहसुन को हमने भून कर फिर पीसा था, तो इसमें गाइस अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा मसाला भुनने में, क्योंकि ये पहले से ही भुना भुनाया है इसी वजह से। तो ये देख सकते हैं गाइस हमारा मसाला भुन चुका है। ये साइड में हम आपको दिखा रहे हैं कि इसमें मसाले में ऑयल छोड़ दिया है अपना। तो अब हम इसको इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। देखिए गाइस हमने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है, तो आप अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड करें। अब गाइस इसमें हम बॉयल पानी ऐड करेंगे। हमने लगभग एक कटोरी बॉयल, दो कटोरी बॉयल पानी ऐड किया हुआ है, क्योंकि हमको सेमी थिक सब्जी चाहिए थी, ना ज़्यादा ग्रेवी वाली और ना ही ज़्यादा सूखी। इस वजह से हमने दो कटोरी पानी ऐड किया है। इसको चलाते हुए अब ढक कर हम पका लेंगे।
गाइस, एक बात और हम आपको बताना चाहेंगे कि जब हम बॉयल पानी ऐड करते हैं तो इसमें जो तेल हम डालते हैं वो उड़ता नहीं है और हमारे जो सब्जियों की है कंसिस्टेंसी अच्छी रहती है और गाइस सब्जियाँ ख़राब नहीं होती। ये देखिए हमारी सब्जी पक चुकी है, क्योंकि सब्जी को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा हुआ है, क्योंकि ये 80% फ्राई करते ही पक चुकी थी। अब हमने इसी तरह से ग्रेवी रखी हुई है, आप देख सकते हैं कि कितनी ग्रेवी है। तो अब इसको हम हरी धनिया डालकर गार्निश कर रहे हैं और अब हम इसको सर्व करेंगे। सर्व करने से ही आप देख रहे होंगे कितनी अच्छी और कितनी यम्मी सब्जी लग रही है देखने में। और गोभी भी देख सकते हैं बिल्कुल गली नहीं है, बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी होटल स्टाइल में सब्जी बनकर हमारी रेडी हुई है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.